हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। हम वीडियो नंबर सेकंड में इन्फ्लोरेसेंस से रिगार्डेड जो हमने बात की थी, वीडियो नंबर सेकंड में हम आपको फिर से कुछ और स्पाइक लाइक इन्फ्लोरेसेंस के बारे में बताते हैं। ये देखिए, this one is also the spike type of inflorescence in some plants. और ये वो प्लांट है जिसको हम नॉर्मली यूज करते हैं फास्ट फूड के लिए, मतलब जिसको हम सामक के नाम से बोलते हैं। ये उसके अंदर ये भी एक टाइप की ग्रासेस है जिसके अंदर इन्फ्लोरेसेंस होती है। देखिए आप, स्पाइक टाइप की इन्फ्लोरेसेंस है। इसके अलावा और केसेस हम आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए आप, स्पेशल टाइप की इन्फ्लोरेसेंस हमारे पास है। This one is again a type. बिल्कुल ध्यान से देखिए आप किस तरीके से ये, ये जो पार्ट दिखाई दे रहे हैं आपको प्लांट्स के, यहाँ देखिए आप, this is again a type of inflorescence in case of spike type. यानी ग्रासेस जो होती हैं, ग्रासेस की बहुत सारी यूनिक वैरायटी हैं। उन सभी यूनिक वैरायटीज के अंदर अगर आप इन्फ्लोरेसेंस की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर देखिए आप, ये, ये आप इसको देखिए, this is also the type of inflorescence in grasses. आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। देखिए किस तरीके से ये प्रेजेंट है हमारे पास। और all grasses are the monocot. You know कि मोनोकोट्स जो होते हैं उनके अंदर सिंगल कोटिलिडन प्रेजेंट होता है। इसके अलावा आप देखिए और भी मैं आपको टाइप दिखाता हूँ, यहाँ पर बहुत सारे प्लांट्स हैं। देखिए this one is also the type of a, ये देखिए आप, ये भी एक टाइप है हमारे पास। तो हमारे पास ग्रासेस के केस में बहुत ही यूनिक वैरायटीज हैं। यानी मोनोकोट्स प्लांट्स की बात अगर हम करते हैं तो बहुत सारे मोनोकोट्स हैं और उनमें डिफरेंट टाइप्स की इन्फ्लोरेसेंस हैं। लेकिन हम जो इन्फ्लोरेसेंस आपको दिखा रहे हैं, इन सभी ग्रासेस के केस में हमने आपको सिर्फ एक ही इन्फ्लोरेसेंस की बात की है, और वो इन्फ्लोरेसेंस हमारे पास कौन सी है? This one is the spike type inflorescence. यानी स्पाइक का मतलब जिसमें बाल होती है। अब ये वीट के अंदर, राइस के अंदर, या इसके अलावा बाजरे के अंदर, जवार के अंदर, इन सभी प्लांट्स में भी यही स्पेशल टाइप इन्फ्लोरेसेंस होती है। अब आप एक यहाँ पर भी देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए किस तरीके की स्पाइक बिल्कुल आपको अलग से दिखाई दे रही है। ये ब्यूटीफुल नेचर है स्टूडेंट्स, आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं। ये सब केसेस जो हमारे पास है, इस ब्यूटीफुल नेचर को देखते हुए हमारा दायित्व बनता है कि हमें पेड़ प्लांट पौधे जो होते हैं उनको बड़ी अच्छी तरीके से उनकी प्रोटेक्शन करनी चाहिए, उनको कंजर्व करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये हमारे लिए मेन बेस है लाइफ का। ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, ग्रीनरी प्रोवाइड करते हैं, बेटर इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर के अंदर भी, इस वीडियो के अंदर भी हमारे पास इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, मतलब नेक्स्ट वीडियो में, उसके साथ आपको और भी इन्फ्लोरेसेंस के बारे में बताएंगे। तब तक के लिए thank you, bye, have a nice day.